सो फोरम MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नीट 2024 वालों के साथ NMC करेगा सबसे बड़ा धोखा। अगर इस धोखे से आपको बचना है तो पहले ही आप ये वीडियो देख लो, आपको नहीं तो फिर बाद में याद आएगी। देखो यहाँ पर ये NMC की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, नेशनल मेडिकल कमीशन, और ऑफिशियली इन्होंने साफ-साफ यहाँ पर सिलेबस को रिड्यूस कर दिया है, यानी कि सिलेबस को कम कर दिया गया है। चलो मैं दिखा देता हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक को यहाँ पर कम किया गया है। देखो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, NMC ने आपसे बोला है कि यहाँ पर काफ़ी सारे टॉपिक यानी कि 18 अध्याय को हटाया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर नीट यूजी 2000 जो चॉइस का सिलेबस है वो कम हो गया है, ये विद्यार्थियों को लगता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो कौन-कौन से टॉपिक हटाए गए हैं और अब आपको क्या करना चाहिए इस धोखे से बचने के लिए। यहाँ पर एक तो आपका डाइजेशन का इन्होंने टॉपिक को हटाया है, एक absorption reproduction in organism tissue और इसके बाद इन्वायरमेंटल इशू जैसे महत्वपूर्ण चैप्टर को हटाया गया है। लेकिन मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपको आज बता रहा हूं, चाहे आप लिख के रख लो स्टाम्प पेपर पे, नीट के एग्जाम में ये क्वेश्चन आएंगे, डाइजेशन से भी क्वेश्चन आएंगे, ऑब्जर्वेशन से भी, रिप्रोडक्शन से तो आएंगे आएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, क्योंकि ये तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसके बिना तो मेडिकल साइंस की कल्पना भी नहीं की जा सकती। अगर अभी आप इनको नहीं पढ़ोगे तो फिर बाद में एमबीबीएस में क्या पढ़ोगे? डाइजेशन, ऑब्जर्वेशन, रिप्रोडक्शन ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो पार्ट ऑफ बॉडी आप बोल सकते हो, इसके बिना फिर आपको क्या समझ में आएगा। तो मैं अभी भी कह रहा हूं, टाइम है कि इनको पढ़ लेना, कोई भी नुकसान नहीं होगा। अगर नुकसान हो जाए तो मेरे से शिकायत करना फिर कि सर आपने बोला था कि डाइजेशन, ऑब्जर्वेशन और रिप्रोडक्शन पढ़ने के लिए और हम तो पढ़कर बर्बाद हो गए, है ना, हम तो ये पढ़ने से बर्बाद हो गए, ऐसा तो नहीं होगा। देखो कोई भी नुकसान आपके साथ नहीं होगा अगर इनको पढ़ लोगे तो। इसके अलावा यहाँ पर जो टॉपिक हटाया गया है केमिस्ट्री में, देखो काफ़ी सारे पी ब्लॉक यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट कर रखे केमिस्ट्री में, ये देख लो हाइड्रोजन, तो इनको भी पढ़ लेना आप, क्योंकि ये NMC है, कभी भी यहाँ पर अपडेट जारी कर सकता है, लेकिन इनको पढ़ना आप, इस चक्कर में मत रहना कि हाँ सिलेबस से ये टॉपिक हट गए तो नहीं पढ़े, पढ़ना चाहे थोड़ा ही पढ़ना, लेकिन पढ़ना आप, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि फिर आपकी कोई भी सुनवाई नहीं हो, होगी। NMC ने एक परसेंट भी सुनवाई नहीं करेगा, इसका प्रूफ भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये देख लो स्क्रीन पे, जीता जाता एग्जाम्पल। इस लड़की की क्या गलती थी? कुछ भी गलती नहीं थी, सारी गलती डिपार्टमेंट की, विभाग की थी और बेचारी इसको भुगतना पड़ा। जबकि ये लड़की काफ़ी इंटेलिजेंट थी। ये इसकी मार्कशीट भी देख लो आप, कितनी हर सब्जेक्ट में डिटेशन है, देख लो आप हर सब्जेक्ट में। और इसके साथ हुआ क्या, ये देखो आप, एक कप चाय ने तोड़ा डॉक्टर बनने का सपना, ये देखो आप। और NMC ने कुछ भी नहीं किया इसका, जबकि न्याय दिलाना चाहिए यूं देखा जाए तो। और यहाँ पर देखो आप कि नीट की परीक्षा दे चुकी राजस्थान के एक परीक्षार्थी का सपना टूटता नजर आ रहा है, टूट भी गया है। देखो विद्यार्थी, कोई सुनवाई नहीं हो। मैं आपको बताना, मेरी बात भी हुई थी इनसे, रोना आ रहा है मतलब ये सुन के। चाय किसने गिराई थी? इनविजिलेटर। वहां पे जो इनविजिलेटर होते उनकी गलती से चाय गिर गई। अब यहाँ पर चाय गिर गई तो ओ एम आर सीट बर्बाद हो गई, ठीक है। और शिकायत भी की बच्ची ने, लेकिन हुआ क्या बताऊं, ये पढ़ दो आप, नहीं हुई कोर्ट सुनवाई। देखो तो फिर आप अभी NMC बोल रहा है कि ये सिलेबस से टॉपिक हटाए जा रहे हैं, तो इसकी क्या गारंटी है कि एग्जाम में रिप्रोडक्शन से, डाइजेशन से, ऑब्जर्वेशन से क्वेश्चन नहीं आएगा? अगर फिर आ गया तो कहाँ शिकायत करोगे आप? तो आपके फ़ायदे के लिए मैं तो बता रहा हूँ कि उनको पढ़ लेना आप, क्योंकि अगर सिलेबस में फिर वो आ गया उधर एग्जाम में तो फिर कोई सुनवाई नहीं होगी। लाखों बच्चे एग्जाम देते हैं, कोई सुनवाई नहीं होती यहाँ NMC में, क्योंकि ये देखो ना, इसकी सुनवाई नहीं हुई तो फिर आपकी क्या होगी। तो सबसे पहले सिलेबस को कवर कर लो पूरे को ही, जितना भी NCERT में दे रखा है अच्छे से उनको कवर कर लो, क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। सो, आपसे यही कहना है, digestion, absorption, reproduction, tissue, environmental issue, इसके अलावा आपका polymer, chemistry in everyday life, ठीक है, और बायोलॉजी, ट्रांसपोर्ट, प्लांट्स, मिनरल, सबको पढ़ना आप। यहाँ जो भी बोला है ना NMC ने कि ये हटा दिए गए हैं, बस इनको भी पढ़ना आप, तो छोड़ना मत एक को टॉपिक को भी, क्योंकि आपको पता है कि mks academy पे जो तैयारी हो रही है वहाँ पर सारे ये टॉपिक पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। और अगर आपको भी तैयारी करनी है तो फिर आप ये एप्लीकेशन DOWNLOAD करके आप तैयारी कर सकते हो। और यहाँ पर आपको लाइव रिकॉर्ड, NOTES, TEST SERIES सब कुछ मिल जाएगा। कोचिंग क्लासेस लेने के लिए आप इन नंबरों पे भी व्हाट्सअप कर सकते हो। नया बैच स्टार्ट है।